अगर आपको लगता है कि आपका ब्लॉग फेल हो चुका है, अगर आपको लगता है कि आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक नहीं आ रहा है, अगर आपको लगता है कि आपको Keyword Research करना नहीं आता है, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि मैं आज आपको एक ऐसा सीक्रेट फॉर्मूला देने वाला हूं जो आपने यूट्यूब पे कभी नहीं देखा होगा, जिससे आप आपके ब्लॉग को ओवरनाइट 100 विजिटर्स से थाउजेंड्स ऑफ विजिटर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके सिर्फ एक मिनिमम कंडीशन है कि आपका ब्लॉग एटलीस्ट 3 महीने पुराना होना चाहिए और आपके ब्लॉग पे मिनिमम 30 से 40 Blog Post होने चाहिए। अगर इस क्राइटेरिया में आप फिट होते हैं तो ये जो सीक्रेट फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगा उससे आपके ब्लॉग पे आप थाउजेंड से मिलियंस में और जीरो से हीरो के ट्रैफिक में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको ऐसी ब्लॉगिंग एफिलिएट और यूट्यूब की प्रीमियम टिप्स में इंटरेस्ट है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे टिप्स यहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट में शेयर की जाती है, सिर्फ एक मिनिमम फीस है। चैनल पे नया सब्सक्राइब कर दो, एग्जिस्टिंग है लाइक कर दो। बिना किसी फर्दर डिले के चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम यूज करने वाले हैं गूगल का एक सीक्रेट SEO टूल, जिसको नहीं पता यहां पर हम यूज कर रहे हैं Google search console. Google search console होता क्या है? यू इमेजिन कर लीजिए कि जब भी आपकी वेबसाइट गूगल में रैंक होती है तो वो रैंक हुई या नहीं हुई, गूगल उसको रैंक करेगा या नहीं करेगा, गूगल उसको कहां पे रैंक कर रहा है, ये सारा डेटा आपको गूगल सर्च कंसोल पे दिखाई देता है। अगर आपने अभी तक अपनी वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल से कनेक्ट नहीं किया तो आप अभी जाकर के ये वाला वीडियो जहां पर मैंने गूगल एनालिटिक्स सर्च कंसोल को कैसे कनेक्ट करना उस पर डिटेल वीडियो बनाया था, उसको जरूर जाके देख लें। चलिए बात करते हैं एग्जैक्टली इसका यूज हम क्यों करेंगे। जब भी आप आपकी सर्च कंसोल के डैशबोर्ड को लॉगिन करते हैं, आपको यहाँ पे सर्च रिजल्ट में आना है। फिर यहां पर आपको ये बहुत सारे स्टैट्स दिखाई देंगे जहां पर गूगल बताता है कि आपको कितने इंप्रेशंस मिले। जिनको नहीं पता इंप्रेशंस क्या होता है, एग्जांपल के लिए जैसे मैं कीवर्ड सर्च करता हूं तो इस वाली वेबसाइट को एक इंप्रेशन मिल गया है, और अगर मैं इस इंप्रेशन वाली वेबसाइट को क्लिक करता हूं तो इसको मिल गया एक क्लिक, और ये कौन सी पोजीशन पे कीवर्ड रैंक कर रहा है उसके हिसाब से गूगल ये तीनों नंबर हमको यहाँ पे दिखाता है। तो पहला कि आपकी वेबसाइट को पिछले 3 महीने में कितने इंप्रेशंस मिले हैं, आपकी वेबसाइट पे एवरेज कितने परसेंट लोग क्लिक कर रहे हैं। दैट मींस कि अगर आपकी साइट यहां पर 100 बार दिख रही है तो 100 में से कितने लोग आपकी साइट को क्लिक कर रहे हैं। एंड नंबर 3, आपकी वेबसाइट पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए सारे कीवर्ड के हिसाब से एवरेज गूगल के कौन से पोजीशन पर रैंक कर रही है, जो कि मेरे यहां से आपको दिख रहा है पिछले 3 महीने का रिकॉर्ड है 21.8 पे। तो आपको ये 3 नंबर्स लगाने हैं। इसके बाद आपको स्क्रॉल करना है तो ऑटोमेटिकली गूगल आपको यहाँ पे बहुत सारा जबरदस्त डेटा दिखाएगा। आपको यहाँ पे क्वेरीज में जाना है और ये तीनों नंबर्स यहाँ पे दिखेंगे कि आपका इंप्रेशंस, CTR और पोजीशन। तो इससे एक नंबर निकल के आती है कि जब भी कोई साउंड प्रूफ आइडिया के नाम से गूगल में कीवर्ड सर्च करता है, एग्जांपल के लिए जब भी कोई इसको सर्च करता है तो ऑटोमेटिकली मैं कहां पे रैंक करता हूं, नंबर 1 पे। और यही गूगल दिखा रहा है कि हमेशा आप नंबर 1 पे थे पिछले 3 महीने में जब भी किसी ने सर्च किया।
सिमिलरली अगर मैं इसकी बात करूं, ये कोई दूसरा कीवर्ड है, अगर मैं इसको जाके सर्च करूं तो गूगल के हिसाब से मेरा पोजीशन है 1.8, दैट मींस कि रफली 2। तो कभी-कभी वो अगर आप स्क्रॉल करके देखेंगे तो कभी हो सकता है फोर्थ पे होगा, कभी फिफ्थ पे होगा, कभी 2 पे होगा, कभी 1 पे होगा। तो एवरेज जो मेरी पोजीशन बन रही है वो है 1.8। रिमेंबर वो जो डेटा है किसी स्पेसिफिक कंट्री का, मैं यूके में बेस्ड हूं तो मुझे थोड़ा सा वेरिएशन दिखाई देगा। सिमिलरली अगर मैं इस वाले कीवर्ड को बात करूं, यहां पर मेरा पोजीशन है 5.5। अगर मैं गूगल में जाकर के सर्च करूंगा तो यहां पे नंबर 1, 2, 3, 4, 5 और मैं हूं नंबर 6 पे। तो हो सकता है कभी मैं 4 पे हूं, कभी मैं 7 पे हूं, कभी मैं 6 हूं। तो एवरेज में पिछले 3 महीने के अंदर कहां पे था, 5.5 की पोजीशन पे। समझ में आ गया इन तीनों नंबर्स का क्या मतलब है। तो अभी इमेजिन करो यहां पर गूगल ने आपको पूरा डेटा दिखा दिया कि आपकी वेबसाइट कौन-कौन सी क्वेरीज, रिमेंबर यहां पे क्वेरीज पे जाना, आपको पेजेस में जाओगे तो पेजेस में दिखाई देगा, बट मोटा-मोटी आपको यहां पे क्वेरीज पे जाना है। तो यहां पर आपको वो सारा डेटा मिल जाएगा कि आपकी साइट कौन से इंप्रेशन आ रहा है, किस पे क्लिक्स आ रहा है, कौन सी पोजीशन पे। अभी हमें क्या करना है, हमें इन सारे कीवर्ड को एक्सपोर्ट करना है। उसके लिए आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट में आना है, तो ऑटोमेटिकली आपको 3 सजेशन है। मैं इसको एक्सेल के अंदर डाउनलोड कर देता हूँ। तो ये जितने भी कीवर्ड है, जैसे आप स्क्रॉल करके देखेंगे आइडियली अंडर टॉप 100 वाला कीवर्ड ये दिखाता है। तो यहाँ पर रफली मेरे पास 1000 से ज़्यादा सजेशंस आएंगे कि ये 1000 कीवर्ड है जो आपके टॉप रैंकिंग कीवर्ड है। तो वो रैंकिंग कीवर्ड्स की लिस्ट मैंने एक्सपोर्ट कर लिया। अब जैसे एक्सपोर्ट होगा इसके बाद हो होता है मैजिक चालू। ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं वो सारे के सारे कीवर्ड्स जो भी थे हमने वहां से फिल्टर लगाए थे, वो सारे के सारे कीवर्ड अभी यहां पर आ चुके हैं। अगर मैं यहां पर जाकर के देखूं तो रफली 1001 कीवर्ड है, दैट मींस कि एक टाइटल है तो 1000 से ज्यादा कीवर्ड जिस पे मेरी साइट रैंक कर रही है गूगल ने मुझे यहां पे दे दिया। अभी यहां पर हमें कुछ स्मार्ट फिल्टर्स लगाने हैं और उन स्मार्ट फिल्टर से ऐसा कीवर्ड मिलेंगे जो आपकी साइट के ट्रैफिक को डबल कर देंगे। देखिए ये डेटा तभी आपकी साइट पे रहेगा जब आपकी साइट छोटी मोटी है या फिर मिनिमम 3 मंथ की है या फिर उस पर मिनिमम 40 से 50 ब्लॉग पोस्ट हो। क्यों? क्योंकि इंप्रेशंस तभी आएंगे और तभी गूगल के पास डेटा जाना स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर? तो अगर आपको इंप्रेशंस मिलना स्टार्ट हो गया है दैट मीन्स कि आपकी साइट का ट्रैफिक कहीं ना कहीं बढ़ने लगा है या बढ़ सकता है। अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले टॉप रो को जाना है और यहां पर आकर के एक फिल्टर सेट करना है। आपको फिल्टर पे क्लिक करना है तो ऑटोमेटिकली यहां पे फिल्टर बन जाता है। ओके, तो जैसे ही हमने यहाँ पे पोजीशन का फिल्टर लगाया, ऑटोमेटिकली टॉप 10 के अंदर जो भी हमारे कीवर्ड्स है वो सारे के सारे यहाँ पर सॉर्ट आउट हो चुके हैं, बाकी सारे बाहर हो चुके हैं। अगर मैं यहाँ पे जाके देखूं तो मेरी वेबसाइट पे रफली 341 कीवर्ड है जो कि टॉप 10 के अंदर है। ओके, जो अभी हमारा नेक्स्ट क्राइटेरिया है उसके अंदर हमें लगाना है फिल्टर CTR का। दैट मीन्स कि ऐसे कीवर्ड जिनको लेस देन 3 टाइम्स क्लिक किया गया अगर 100 बार दिखा गया, जिसका CTR 3% से नीचे। तो मैं यहां पे आऊंगा एंड देन अगर आप देखेंगे नंबर फिल्टर के अंदर अगर मैं जाऊं लेस देन के अंदर तो आपको दिख रहा है इस लेस देन, और यहां पर अगर आप देखेंगे बहुत सारे फिल्टर के क्राइटेरिया, तो मैं बताऊंगा ऐसे कीवर्ड जिसका CTR रफली 3.03% से नीचे है, ऐसे को फिल्टर करो। जैसे ही मैं ओके करूंगा, अभी आपको दिख रहा है रफली एक सौ इकसठ, वन सिक्सटी वन कीवर्ड हैं जो कि टॉप 10 में हैं, लेकिन उस पर इतने ज़्यादा क्लिक्स नहीं आ रहे हैं। अभी मैं जाके देखूंगा कि इसमें से ऐसे कौन से कीवर्ड है जिसका इंप्रेशंस बहुत ज़्यादा है लेकिन सिर्फ 3% से भी नीचे के क्लिक्स आ रहे हैं। तो मुझे यहाँ पे एक कीवर्ड मिला जिसका नाम है सीलिंग वाइब्रेटर। दूसरा मिला how to make your neighbour move. इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे मुझे 2100 से ज्यादा बार गूगल दिखाने की ट्राई कर रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 46 लोग इसको क्लिक कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हो सकता है ये कीवर्ड टॉप 10 में नीचे हैं। अगर मैं कुछ चेंजेस करता हूं इस पर्टिकुलर ब्लॉग पोस्ट के अंदर तो ऑटोमेटिकली मेरी वेबसाइट टॉप तक पहुंच जाएगी। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो हम टेक्निक सिखाने वाले हैं उसमें आपको कंटेंट में ज्यादा चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर आपको कीवर्ड का खजाना मिलता है। अगर आप इन सारे कीवर्ड्स पे काम करते हैं, इनको चेक करते हैं एक एक कीवर्ड को गूगल में डाल के, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, तो ऑटोमेटिकली आप गूगल के टॉप तक पहुंच सकते हैं, आपकी साइट का ट्रैफिक बूस्ट हो सकता है। मजा आ रहा है? फटाफट से कमेंट करके बताओ कि हमें ये टेक्निक एक्साइटिंग लगी। अभी मैं एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये वाला कीवर्ड मैं उठाता हूं। अभी मैं जाता हूं गूगल के अंदर एंड then मैं सर्च करता हूं उस पर्टिकुलर कीवर्ड को और देखता हूं कि क्यों मैं नीचे रैंक कर रहा हूं और क्यों अदर वेबसाइट ऊपर रैंक कर रही है। तो एग्जांपल के लिए जैसे ही मैंने कीवर्ड डाला, आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा है 25 वेज और ये 23 में अपडेटेड कंटेंट है। यहाँ पे ये वाली वेबसाइट जिसके अंदर पीछे ईयर एंड आ रहा है, यहाँ पर बेस्ट और लीगल आ रहा है, यहाँ पर कोरा आ रहा है, यहाँ पे 20 प्लस आ रहा है, यहाँ पर 27 आ रहा है, यहाँ पर ये आ रहा है, यहाँ पर ये आ रहा है। और अगर मैं स्क्रॉल करता हूँ तो कहीं ना कहीं मेरी वेबसाइट जो कि नीचे की तरफ है जो यहाँ पर दिख रही है। तो अभी मैं कंपेयर करके ये देखूंगा कि मैं ऐसा क्या गलती कर रहा हूं जिसकी वजह से मैं नीचे आ रहा हूं जबकि ऊपर है। जब पहला क्राइटेरिया तो आपको ये चेक करना है कि इनका कंटेंट क्या आपसे बेटर है। अगर बेटर है तो इनके कुछ कुछ पैराग्राफ जो भी आपको सही लगता है वो उठा करके आप आपके ब्लॉग पोस्ट में ऐड कर सकते हैं। जैसा एग्जाम्पल के लिए यहां पर अगर आप आकर के देखेंगे, अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो ये मेरा कंटेंट है जिसमें भी मैंने भी 21 से ज्यादा तरीके लिखे हुए जो कि पहले टॉप 2 में था लेकिन धीरे धीरे नीचे खिसक गया। बट अगर आप जाकर के देखेंगे और इन दोनों को कंपेयर करेंगे आपको समझ में आएगा कि कौन सी ऐसी चीजें जो मिसिंग है, तो आप उस वाले पार्ट को उठा करके आपकी साइट में भी वो एक सेक्शन ऐड कर सकते हैं। वेल, कंटेंट को कैसे अपडेट करना वो डिटेल वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, लेकिन मैं एक मैजिकल चीज बताऊंगा। अगर आप यहां पर जाकर के देखें तो मैंने एक चीज नोटिस की कि इस वाले के अंदर यहां पर 25 लिखा है, इट्स ओके। अगर इसको देखें इसने यहां पर एक ईयर मेंशन करके रखा है 2023 और एक ब्रैकेट बनाया है, इसने भी ब्रैकेट बनाया है। अगर आप नीचे जाके देखेंगे इस वाले बंदे ने तो समथिंग सिमिलर मेरी तरह काम किया है और इस वाले को देखेंगे इसने 27 नंबर दिया हुआ है। अगर आप यहां पे जाके देखें इसने भी ब्रैकेट इंक्लूड किया है। तो मैं कुछ ऐसा करूंगा जिससे कि मेरी साइट पे भी यहां पे भी देख सकते हैं इसने ब्रैकेट इंक्लूड किया है, तो मैं भी यहां पर कोई ब्रैकेट इंक्लूड करूं। That is one change title के अंदर, क्योंकि अगर आपने टाइटल में चेंज किया तो ऑटोमेटिकली क्लिक्स आने लगेंगे और आप ऊपर चले जाएंगे। क्लियर? तो यहां पर यह है जो कि मुझे टाइटल में चेंज करना है, एक तो ब्रैकेट इंक्लूड करना है। दूसरा, अगर आप देखेंगे मेरा टाइटल यहां पे जाके कट हो रहा है तो पूरी तरीके से इनपुट नहीं दे पा रहा है, जबकि बाकी जितने भी आप ऊपर जाकर के देखेंगे पूरे के पूरे उस पर्टिकुलर लेंथ के अंदर है ताकि वो क्लियरली मैसेज दे पा रहे हैं। तो ये दो मैंने चीजें सबसे मेजर यहां पर मैंने फोकस किया। और रिमेंबर ये वो कॉन्टेंट है जिसमें आपको कुछ ज़्यादा कंटेंट में चेंज करने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी टॉप टेन में रैंक कर रहे हैं, सिर्फ आपको आपके टाइटल में चेंज करना और ऑटोमेटिकली आप आपकी साइट का CTR बढ़ा सकते हैं। तो फटाफट से अभी मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली स्मार्टली टाइटल को कैसे चेंज करना है जिससे कि आप टॉप में पहुंच जाए। क्लियर? तो ये एक स्मार्ट तरीका है जिससे कि हमने क्या फिगर आउट किया, ऐसा कंटेंट जो कि ऑलरेडी टॉप टेन में है, जिस कंटेंट पे ऑलरेडी अगर आप यहाँ पे देखें ऐसा कंटेंट जो ऑलरेडी टॉप में है जिस पे इंप्रेशन ज्यादा आ रहा है लेकिन क्लिक ज्यादा नहीं आ रहा है, लेकिन अगर आप टाइटल चेंज करते हैं तो आप नाइन से सीधा सेकंड पोजीशन पे आ जाएंगे, तो आपका CTR टू से टेन परसेंट तक जा सकता है। अगर आप टोटली न्यू है तो इसमें बहुत सारे ऐसे कीवर्ड हो गए जिसमें आपने कभी कंटेंट लिखा ही नहीं है या फिर वो कंटेंट उसके अराउंड टारगेटेड नहीं है फिर भी रैंक कर रहा है, तो अल्टीमेटली आप इसको उठा करके एक पूरा नया Blog Post लिख सकते हैं, क्योंकि गूगल को लगता है कि आप इस कीवर्ड पर रैंक कर सकते हैं और यही तरीका है जिससे आप पहचान सके कि आप किस कीवर्ड पर रैंक कर सकते हैं किस कीवर्ड पर नहीं। जिनको Keyword Research करना नहीं आता, आप नीचे से कोई भी कीवर्ड उठा करके उस पर डेडिकेटली Blog Post लिखिए, यही टाइटल होना चाहिए, इसके अराउंड कॉन्सेप्ट लिखिए, आपकी साइट पे ट्रैफिक आना चालू हो जाएगा। और जिसके साइट पे ऑलरेडी कंटेंट टॉप टेन के अंदर है या नहीं, हमने ऐसा फिगर आउट किया, बस हमें यहाँ पे कंटेंट में चेंज करना है। ओके, अब सवाल ये उठता है कि एग्जैक्टली आपको स्मार्टली चेंजेस कैसे करना है जिससे कि आपकी साइट टॉप टेन से वन और टू पोजीशन पे चली जाए, और उसके लिए हम लॉगिन करेंगे उस Blog Post को हमारे वर्डप्रेस के बैकएंड के अंदर। तो फटाफट से मैं उस Blog Post को ओपन करता हूं। तो एग्जाम्पल के लिए ये वाला Blog Post था, उसको मैं फटाफट से मेरे वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में लॉगिन करता हूं। लेकिन अगर आप टोटली न्यू हैं, आपका ब्लॉग आप वर्डप्रेस में बनाना चाहते हैं, ऑफकोर्स आपको एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट होगी। अगर आप वो कैटेगरी में आते हैं तो अल्टीमेटली आप यहां पर होस्टिंगर के साथ में जा सकते हैं। This is a recommended hosting जो कि मैं पर्सनली यूज करता हूं। मेरी मोर देन नाइन से ज्यादा वेबसाइट्स आप देख सकते हैं सारी की सारी होस्टिंगर पे हैं। इसका रेन्यू ड्यू है जो कि अभी होने वाला है। तो अल्टीमेटली मेरी सारी की सारी वेबसाइट्स आप यहां पे देख सकते हैं। और बिगिनर है तो आप यहां पर इसके शेयर्ड होस्टिंग प्लान के साथ चालू कर सकते हैं। उसमें भी अगर आप प्रीमियम के साथ जाते हैं तो यहां पर आपको मोटा मोटी सौ से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अगर आप एड टू कार्ट करके ट्वेल्थ मंथ के होस्टिंग प्लान के साथ में जाते हैं तो यहां पर आप एक स्पेशल प्रोमो कोड यूज कर सकते हैं MR VYAS। जैसे मैं ट्वेल्थ मंथ के साथ में अगर यहां पे जाने के बाद एक स्पेशल प्रोमो कोड अगर मैं MRVYAS को टाइप करता हूं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। और अगर आपने मेरी दी हुई लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन में है उसको यूज करके आप ब्लॉगिंग होस्ट डॉट कॉम पे आते हैं तो गिफ्ट में जाकर के आप मेरे से एक प्रीमियम वर्डप्रेस के थीम और तीन सौ डॉलर से भी ज्यादा वर्थ के डिफरेंट डिफरेंट बोनसेस क्लेम कर सकते हैं, इंक्लूडिंग दो प्रीमियम कोर्सेज जो कि मेरी तरफ से आपको फ्री में दिए जाते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो उसको जाके देख सकते हैं। Let's head back to the video. तो आप देख सकते हैं ये वाला Blog Post था जो Blog Post हमें अपडेट करना और ये वाला टाइटल है उसको हम चेंज करेंगे जिससे कि पॉसिबिलिटी है कि हमारा कंटेंट रैंक कर जाए। अभी अपडेट करना क्या है, सबसे पहले जब भी आपका कंटेंट यहां पर रैंक होगा आपको यहां पर रैंक मैथ का SEO प्लगइन आपने यूज किया तो उस पर क्लिक करना है।
इसके बाद एडिट स्निपेट पे जाना और ये हमारा टाइटल है। इस टाइटल में आप देख सकते हैं मैंने लास्ट में एक चीज ऐड की थी करंट ईयर, और ये ऑटोमेटिकली चेंज होता रहता है। जैसे हमने देखा था एक तो ब्रैकेट आना चाहिए और ब्रैकेट के साथ में एक अगर ईयर दिखाई देगा तो कंटेंट लगेगा लेटेस्ट है। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये कंटेंट गूगल में अगर आप जाके देखते हो तो यहाँ पे हाइड हो रहा है, मूव के बाद में कोई इनपुट आ ही नहीं रहा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहला अगर आप सिर्फ टाइटल यूज करते हैं तो आप टाइटल लिखिए, टाइटल के बाद में जाने के बाद यहाँ पे एक डायनेमिक डेटा आप इंसर्ट कर सकते हैं जिसको बोलते हैं करंट ईयर, जो कि आपको दिखाई दिया था, मैंने यहाँ पे यूज किया था। क्लियर? आपको उसके अराउंड ब्रैकेट बनाना है ताकि वो टॉप टेन रैंकिंग वेबसाइट को आप मैच कर सकें। नाउ अगर आप देखेंगे तो हमारा यूआरएल गूगल में ऐसा दिखाई देगा तो ये हाइड हो जाएगा। तो मुझे कुछ ऐसा करना है जिससे कि पूरा का पूरा यूआरएल गूगल में दिखाई दे। तो 21 अगर यहाँ पे टिप्स की बात अगर मैं लिख देता हूँ 21 tips how to make your neighbours move, तो ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं पूरा का पूरा हमारा टाइटल गूगल में देखने को लगेगा। तो यहाँ पर देखते हैं 21 plus tips how to make your neighbours move और करंट ईयर, तो ये ऑटोमेटिकली उन सारे टॉप 10 की तरह मैच करेगा। यहाँ पर करंट ईयर दिख रहा है वो सब 2023 दिखा रहा है, लेकिन हमारा यह सिस्टम जैसे ही री इंडेक्स होगा ऑटोमेटिकली 2024 दिखाई देगा। होपफुली जब इस वीडियो को आप, अ, 5 और 4 दिन के बाद में देखेंगे तो ऑटोमेटिकली वो 220 24 रिफ्लेक्ट करना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपको ये करना है, यहां पर जाके अपडेट कर देना है। तो हमने क्या किया, टाइटल को देखा किसके टाइटल कैसे हैं, उसके अकॉर्डिंगली हमने हमारे टाइटल को फिक्स किया। और now hope for the best कि हमारा कंटेंट पे अब ज़्यादा क्लिक्स आने लगे, क्योंकि लोगों को लगेगा कि नीचे वाला कंटेंट तो लेटेस्ट है, चलिए लेटेस्ट वाला रीड करते हैं ना कि 2023 वाला, और ऑटोमेटिकली आप अप रैंक कर जाते हैं। तो CTR बढ़ाना सबसे मेजर तरीका है आपकी वेबसाइट को बूस्ट करना। अगर आपको गूगल सर्च कंसोल को रीड करना आता है, अगर आपको CTR में किस तरीके से बढ़ाना अगर ये समझ में आता है तो आप किसी भी ब्लॉगिंग के गेम को जीत सकते हैं। होपफुली आपको ये स्मार्ट टेक्निक और टिप्स इस चैनल पे ऐसी प्रीमियम टिप्स आपको मिलती रहती है। लेकिन अगर आपको जानना है कि किस तरीके से साइट का CTR बढ़ाया जाए, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा आप ये वाला वीडियो अभी जाकर के देखें।